ice plant की पत्तियों का अगर आप देखेंगे तो ऐसे लगेगा जैसे इसमें बर्फ़ जमी है, शायद इसीलिए इसका नाम ice plant रखा गया है। हेलो एवरीवन, आप सभी गार्डनिंग लवर्स का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज मैं ice plant से अपना tower planter बनाने जा रही हूँ, जो गर्मियों में जिसमें मैं मॉस रोज़ या पोर्चुलाका लगाती हूँ। अगर आप ऐसे किसी पौधे को ढूंढ रहे हैं winterfloweringplant जो एकदम पोर्चुलाका के जैसा ही हो, hangingplanter के लिए छोटे से छोटे डब्बे के में भी आप जिसे इजीली लगा सके, तो ice plant इसका बेस्ट ऑप्शन है। तो ice plant में पोर्चुलाका की तरह ही आपको बहुत ब्यूटीफुल से ढेरों सारे कलर और देसी और हाइब्रिड वैरायटी मिल जाएगी। इस पीवीसी से बने tower planter का मेकिंग वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। बहुत ही इजी है, ऐसे ही आप कबाड़ से जुगाड़ कर सकते हैं अपने गार्डन में और कम स्पेस में इस तरह से अच्छे-अच्छे फूल लगा सकते हैं। तो ये जो ice plant है ये सकलन ग्रुप से है। अगर आप पास से इसकी पत्तियों को देखेंगे तो आपको ये फ्लैशी नज़र आएँगी, इसमें पानी भरा रहता है। तो सॉइल मिक्स तो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, जो मैं अपने गार्डन में विंटर के पौधों के लिए यूज़ करती हूँ। लेकिन जब मैं ice plant लगाती हूँ और बिगोनिया जो थोड़े, अ, सकलन ग्रुप से बिलोंग करते हैं, तो उस, उन पौधों के लिए मैं थोड़ी सी एक्स्ट्रा सैंड और ऐड कर देती हूँ। मैं उसी बनी जो मेरे पास सॉइल मिक्सचर बन के रखा हुआ है अभी भी, तो उसी में मैं थोड़ा सा, जैसे मैंने इस प्लांटर के हिसाब से दो मुट्ठी सैंड ऐड कर दी है। तो अब मैंने इसमें किया का, क्या था, ये टावर में जैसे मैंने सॉइल फिल करके रखा था, तो उसी समय जो मैं पानी में मैंने पहले दे दिया था लगभग दो घंटे पहले, तो वो पानी सेट हो चुका है, गीला गीला नहीं है। तो आप ये भी यूज़ कर सकते, ये मेथड भी यूज़ कर सकते हैं जब आप इस तरह से पौध लगाने जाएं, क्योंकि जाड़ों में क्या है, जैसे मैं बोल चुकी हूँ, जल्दी पानी, आ, सूखता नहीं है। तो और अगर आप, आ, इस तरह की छोटी पौध लगा के फिर पानी डालें तो कई बार क्या होती है, वो पौध अपनी जगह से पानी डालने में अपनी, अ, हिल जाती है। तो इ-, उ-, इसलिए भी एक अच्छा ऑप्शन है कि आप पहले इसमें पानी दे दें, फिर उसके बाद इस तरह से पौध लगाएं। फिर मैं ऊपर से थोड़ा सा, अ, इप्स-, इप्सम सॉल्ट वाले पानी से स्प्रे कर दूंगी, जिससे इसको अच्छा सा मॉइस्चर मिल जाए, अ, पौधे को सेट होने के लिए। अब मैं अगर ice plant की care के बारे में बात करूं तो जैसे मैं बोल दिखा चुकी हूं कि ये, अ, सकुलेंट ग्रुप से, अ, बिलोंग करता है, तो आप पानी तभी दीजिएगा जब इसकी टॉप सॉइल पूरी ड्राई हो चुकी हो। इसे पूरे दिन की धूप में रखिएगा और बस अब इंतज़ार करेंगे जब इसमें अच्छी सी फ्लावरिंग हो और होपफुली इसमें कम से कम मुझे दो शेड तो मिल ही जाएं। तो क्योंकि विंटर के सभी सीजनल पौधे जो होते हैं काफ़ी हैवी फ्लावरिंग करते हैं तो जब मेरी ये पौध सेट हो जाएगी पंद्रह बीस दिन के बाद तो मैं इसमें थोड़ा सा लिक्विड फर्टिलाइज़र दूँगी। तो लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं सरसों की खली का दूँगी तो वो मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। और और पंद्रह बीस दिन के अंदर आप लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने सभी विंटर फ्लावरिंग प्लांट को देते रहें और उन्हें पूरे दिन की धूप में ज़रूर रखिए। पानी मॉर्निंग के टाइम पे दीजिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि रात में अगर आप पानी देंगे तो जल्दी सूखेगा नहीं तो उससे फंगस लग सकती है। Thank you for watching my video. Happy gardening to all of you. Please like, share and subscribe my channel. और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।